तो हाँ जी फ्रेंड्स, आ गया ऑफिशियली नोटिफिकेशन। बिहार के बिजली विभाग में बम्पर भर्ती निकल कर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अच्छी खासी पद यहाँ पे जो है क्रिएट किए गए हैं। लगभग लगभग 2400 से ज्यादा पदों पर भर्ती यहाँ पे निकाल दी गई है। Bihar state power holding company limited के अंतर्गत आप देखेंगे तो चार वैकेंसी, मतलब चार कंपनियां आती है। North Bihar power distribution company limited, south Bihar, Bihar state power transmission और Bihar state power generation company. तो इन चारों कंपनियों में जो है बम्पर भर्ती निकलकर आ चुकी है और पांच भर्ती नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एक आप देखेंगे यहाँ पे जो है ये एप्लीकेशन है असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए, जीटीओ के लिए, जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए और क्लर्क और असिस्टेंट स्टोर कीपर की वैकेंसी। इसके अलावा देखेंगे तो जूनियर अकाउंट क्लर्क की वैकेंसी और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की वैकेंसी, जिसमें आपको जो है दो हजार से ज्यादा पद है। इसके अलावा एक इंटरनल वैकेंसी भी यहाँ पे निकाली गई है, इंप्लॉयमेंट नोटिस आप देख सकते हैं जीरो छह दो हजार चौबीस। तो इस तरह से छह वैकेंसी है, लेकिन पांच वैकेंसी जो आम इंसान के लिए है और एक वैकेंसी इंटरनल है जो ऑलरेडी इस कंपनी में काम कर रहा है उनके लिए है। तो इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी हम आपको बताएंगे कि इस भर्ती के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, कब से कब तक फॉर्म भरना है, Age Limit, Qualification, Salary. ये भर्ती परमानेंट भर्ती होने वाली है बिहार के बिजली विभाग में। बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर पहले ये बता दीजिए कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या है। देखिए इसमें तीन तरह के लोग फॉर्म भरेंगे। एक वो जो इंजीनियरिंग कर रखे हुए हैं, जो तीन साल का इंजीनियरिंग होता है ना, डि, डिप्लोमा वाला, वो भरेंगे फॉर्म। इसके अलावा जो चार साल का इंजीनियरिंग कर रखे हुए हैं वो भी यहाँ पे फॉर्म भरेंगे। तो ये दोनों लोग फॉर्म भरेंगे इंजीनियरिंग वाला। एक आपका भरेगा जो बंदा आईटीआई कर रखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, जो बंदा आईटीआई कर रखा हुआ है वो भरेगा। इसके बाद से तीसरा जो बंदा भरेगा वो भरेगा ग्रेजुएशन, किसी भी विषय से अगर वो ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है तो यहाँ पे फॉर्म को भर सकता है। और चौथा बंदा भरेगा अगर कोई जो है कॉमर्स से ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, कॉमर्स से अगर कोई ग्रेजुएशन कर रखा है तो फॉर्म भरेगा। तो आपका ये क्वालिफिकेशन रहने वाला। अगर आप इस वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, लेकिन अगर आप ये क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं, यहाँ देखिए चार तरह के मैंने क्वालिफिकेशन बताया। पहला मैंने बताया इंजीनियरिंग अगर कर रखा हुआ है कोई चार साल वाला और डिप्लोमा कर रखा हुआ है तीन साल वाला तो फॉर्म भरेगा। दूसरा आईटीआई कर रखा हुआ है और तीसरा ग्रेजुएशन किसी विषय से कर रखा है तो फॉर्म भरेगा। और चौथा कॉमर्स विषय से जो है अगर कोई ग्रेजुएशन कर रखा है तो फॉर्म भरेगा। तो इसी यही चार प्रकार के लोग यहाँ पे फॉर्म भरेंगे। अगर आप एलिजिबल है तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन समझ में आ सके। एक एक इंफॉर्मेशन को हम यहाँ पे बताएंगे ताकि आप जो है फॉर्म को अप्लाई करने से पहले सारी जानकारी को समझ सके कि इस भर्ती के लिए क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ देखेंगे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए दो हज़ार पोस्ट है। इसके वजह से आप यहाँ पे देखेंगे तीन सौ पोस्ट आपका जो है जूनियर अकाउंट क्लर्क की वैकेंसी है। इसके वजह से देखेंगे आपका जो है तीसरा वैकेंसी क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट के जो है इतने पद आपको क्रिएट किए गए हैं। इसकी वजह से देखेंगे तो आपका जो है जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जीटीओ के चालीस पद हैं और इसकी वजह से देखेंगे असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग की आपके चालीस पद हैं। तो इस तरह से वैकेंसी जो क्रिएट की गई है। तो हम एक एक करके पहले बात करते हैं। हम पहले बात करते हैं फ्रेंड्स क्लर्क वाले पोस्ट में, जिसमें मैक्सिमम लोग फॉर्म को आवेदन करेंगे, जो ग्रेजुएशन सिंपल किए हुए हैं वो फॉर्म भरेंगे। तो देखेंगे फ्रेंड्स इसका एडवर्टाइजमेंट है जीरो तीन स्लैश दो हजार चौबीस। इसका जो पद का नाम है कोरस्पोंडेंस क्लर्क and store assistant, दो प्रकार के पद यहाँ पे रहने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि दोनों पद में कितनी वैकेंसी है, तो कोरस्पोंडेंस क्लर्क वाला जो पद है 150 है और स्टोर असिस्टेंट के जो है 80 पद है। अब यहाँ देखेंगे तो आपका जो है बताया गया क्वालिफिकेशन, तो मैंने आपको बताया ना इन दोनों पद के लिए आपका जो है ग्रेजुएशन, आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं किसी विषय से, किसी भी डिसिप्लिन से, किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो फॉर्म को भर सकते हैं। और हाँ, बहुत सारे लोग ये पूछेंगे कि सर क्या हम अदर स्टेट से हैं तो फॉर्म भर सकते हैं? जी हाँ, भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। लेकिन आपका जो जॉब लोकेशन होगा वो बिहार के किसी ना किसी जगह पे होगा और आपको जो एग्जाम देने आना होगा वो बिहार में ही देने आना होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे प्रोबेशन पीरियड की। तो देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी है ये पहले स्टार्टिंग में आपको दो साल पे ये प्रोबेशन पीरियड में रखेंगे, उसके बाद से आपको ये परमानेंट कर देंगे। तो कोई भी वैकेंसी होती है पहले प्रोबेशन पीरियड होता है, मतलब आप सीखते हैं कि काम क्या करना है, उसके बाद आपको जो है, हाँ ऐसा नहीं कि आपको Salary नहीं मिलेगा, Salary मिलेगा लेकिन थोड़ा कम मिलता है, जिससे आप यहाँ पे रेगुलर हो जाते हैं तो आपकी परमानेंट फिक्स Salary हो जाती है। तो प्रोबेशन पीरियड स्टार्टिंग में होगा, उसके बाद से आपकी Salary जो है लेवल फाइव की यहाँ पे हो जाएगी, जो कि यहाँ पे दिया गया है सेवेंथ सीपीसी के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे बात करते हैं Age Limit की, तो इस फॉर्म को भरने के लिए आपको मिनिमम एज इक्कीस वर्ष होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और मैक्सिमम एज सैंतीस वर्ष, सबके लिए इक्कीस बोला गया, S C S T B C B C female के लिए सबके लिए। लेकिन यहाँ कैटेगरी वाइज अपर एज में छूट है, जो मैक्सिमम एज है एस सी के लिए बयालीस वर्ष, एस टी के लिए बयालीस वर्ष, ईबीसी के लिए चालीस वर्ष, बीसी के लिए चालीस वर्ष और फीमेल जनरल के लिए चालीस वर्ष। तो यहाँ पे आपका एज दे दिया गया है, अपर एज जो भी है, और लोअर एज इक्कीस वर्ष होना चाहिए। इकतीस मार्च 2024 को आपको यहाँ पे उम्र सीमा की गणना किया जा रहा है। इसकी वजह से बात करें तो प्रोबेशन पीरियड के बारे में यहाँ पे जो है जानकारी इन्होंने दिया हुआ है, इस रिजर्वेशन के बारे में जानकारी दिया हुआ है कि अगर आप बिहार की बीसी ईबीसी से आते हैं तो अपना जो नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट होता है, और जो एस सी एस टी से आते हो अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट बनवाते हो बनवा लेंगे, और जो ईडब्ल्यूएस से आते हो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट अपना बनवा लेंगे, जो भी लोग रिजर्वेशन लेना चाहते हैं। बाकी जो अदर स्टेट के हैं उनको ये सब डॉक्यूमेंट्स लेने की आवश्यकता नहीं है। बिहार के निवासी के लिए सिर्फ और सिर्फ रिजर्वेशन यहाँ पे मिलेगा। अगर कोई अदर बंदा फॉर्म भर रहा है अदर स्टेट का तो उनको सिर्फ जो है जनरल में ट्रीट किया जाएगा। बात करें Application Fees के, तो जनरल के लिए और ईबीसी के लिए और बीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये Application Fees है। एस सी एस टी जो बिहार के डोमिसाइल है और जो दिव्यांग है और जो बिहार की फीमेल है डोमिसाइल ऑफ बिहार ओनली, उनको जो है तीन सौ पचहत्तर रुपये Application Fees यहाँ पे लगेंगे फॉर्म भरने के लिए। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो सबसे पहले आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद से आपको जो है यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो आपको सिर्फ एक रिटन एग्जाम देना होगा और उसके बाद सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। बाद में आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन यहाँ पे होता है। जब आप फॉर्म भरेंगे ना तो फॉर्म भरते समय आपसे पूछेगा कि आप जो है अपने कंपनी का चॉइस करिए, तो आपको जो है चूज करना होगा प्रीफरेंस। तो मैंने आपको बताया ना फ्रेंड्स, इस, इस मतलब Bihar state power holding company limited के अंदर चार प्रकार की कंपनी है, north Bihar power distribution, south Bihar power distribution, Bihar state power transmission और Bihar state power generation company. तो ये चारों का प्रीफरेंस आपको देना होगा। तो वही यहाँ पे बता रहे हैं कि आपको जो है फॉर्म भरते समय ये चॉइस आपको करना होगा कि आप किसमें पहला प्रीफरेंस देंगे।
फिर यहाँ पे आपको जो है Important Date दिया गया है, तो एक चार से तीस चार तक आप फॉर्म को भरेंगे और जो इसका एग्जाम है मई और जून में यहाँ पे टेंटेटिव बताया गया कि कंडक्ट करे जाएंगे। How to apply, तो जिस दिन इसका आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के हम आपको बता देंगे। ये इसका जो है कट ऑफ डेट वगैरह दिया गया है, एज और क्वालिफिकेशन इकतीस मार्च 2024 तक आपका कंप्लीट होना चाहिए, तो ही आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहीं पर आप नीचे देखेंगे तो Syllabus दे दिया गया है कि आपको क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट के लिए क्या Syllabus रहेगा। तो जनरल नॉलेज से आपका दसवां लेवल का जो है यहाँ पे स्टैंडर्ड रहेगा, लॉजिकल रीजनिंग रहेगा, इसकी वजह से आप देखेंगे क्वांटिटी एप्टीट्यूड रहेगा, जनरल इंग्लिश एंड कंप्रीहेंशन रहेगा, जनरल हिंदी रहेगा और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, तो कंप्यूटर के बारे में भी यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे। तो ये आपका Syllabus है, इसी Syllabus को ध्यान में रखते हुए आप अपनी जो है तैयारी को कंप्लीट करेंगे। अब अगली वैकेंसी जो बात करेंगे वो है हम ग्रेड थर्ड के बारे में बात करेंगे, टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड। देखिए हम पांचों वैकेंसी को कवर करेंगे, लेकिन वीडियो लंबा होगा, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ जाए। इसमें आप देखेंगे तो इसमें भी ऑनलाइन ही आपको फॉर्म भरना होगा। टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड, देखिए पांचों वैकेंसी का आवेदन जो है ना एक अप्रैल से ही स्टार्ट होगा, पूरे तीस अप्रैल तक चलेगा। लेकिन क्वालिफिकेशन सबके लिए अलग अलग है, Salary अलग अलग है, ये आपका अलग अलग रहेगा। तो दो हजार इसमें पद है, आप देखेंगे सबसे ज्यादा पद इसी में आपका बनाया गया है, दो हजार पद है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप मैट्रिक पास होने चाहिए, एंड में लिखा गया देखिए, यानी मैट्रिक के साथ साथ दो साल का जो है आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में किसी भी इंस्टीट्यूट से, भले वो एससीवीटी हो या एनसीवीटी हो, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। मतलब क्या कि दसवीं के बाद आप आईटीआई किए हो इलेक्ट्रीशियन से, तो आप फॉर्म को भरेंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। कोई भी काउंसलिंग हो सकता है, एनसीवीटी हो सकता है, एससीवीटी भी हो सकता है। अब यहाँ बोला गया कि जो भी कैंडिडेट्स अपीयरिंग है वो एलिजिबल नहीं है, तो जो कैंडिडेट्स अपीयरिंग है वो फॉर्म यहाँ पे नहीं भर सकते हैं। इसमें बात करें Salary की, तो देखिए यहाँ पे लेवल फोर की आपकी परमानेंट Salary रहेगी। स्टार्टिंग प्रोबेशन पीरियड आपका दो साल का इसमें रहेगा, जो कि आपका पे बैंड देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छी Salary यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, बहुत ही अच्छी Salary है। और बिहार की Salary आप सबको पता है अच्छा होता है, और परमानेंट जॉब ये होने वाला है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेने वाला है, नहीं लेना है। अब यहाँ पे बात करें एज की, तो अठारह जो है मिनिमम रखा गया है। और यहाँ पे बात करें कैटेगरी वाइज अपर एज की, तो मैक्सिमम एज जनरल के लिए सैंतीस वर्ष, एससी के लिए बयालीस वर्ष, एसटी के लिए बयालीस वर्ष, ईबीसी के लिए चालीस वर्ष और बीसी के लिए चालीस वर्ष और फीमेल जनरल के लिए चालीस वर्ष यहाँ पे एज आपको रखा गया है। तो ये आपका जो है अपर एज है और मिनिमम एज अठारह वर्ष यहाँ पे रखा गया। अगर आप अदर स्टेट से आते हैं तो आपका एज जो होगा अठारह सौ सैंतीस वर्ष होगा, क्योंकि आप जो है जनरल में आएंगे, भले आप किसी भी कैटेगरी से आते हो। सेम यहाँ पे भी है, अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो बीसी ईबीसी से आते हैं तो अपना नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट बनवा लेंगे, एससी एसटी से आते हो तो अपना जो जाति सर्टिफिकेट होता है वो बनवा लेंगे, और इसके अलावा ईडब्ल्यूएस से कोई आता है तो अपना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट यहाँ पे बनवा लेगा। इसके अलावा जो भी बिहार के निवासी हैं उन सबको जो अपना निवास सर्टिफिकेट भी बनवा के रखना होगा फॉर्म भरने से पहले। इसका भी Application Fees वही पंद्रह सौ है और तीन सौ है जो एस सी एस टी और जो, जो बिहार के निवासी हैं, फीमेल हैं, उनको। अदर स्टेटों को भी पंद्रह सौ ही देना होगा और बिहार के ईबीसी, बीसी और जनरल को भी पंद्रह सौ रुपये देना होगा। इसमें भी आपका जो है सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, रिटन एग्जामिनेशन होगा, उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। शॉर्टलिस्ट आप करे जाएंगे वन बाई वन रेशियो में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए सीबीटी में यहाँ पे। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के हिसाब से आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। इसका भी आवेदन एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक आप फॉर्म को भरेंगे। हम प्रॉपर उस दिन वीडियो लेकर आएंगे कैसे फॉर्म को भरना है। फॉर्म भरने में अगर आपको कोई भी डिफिकल्टी होती है तो आप इस नंबर पे और बातें कर सकते हैं। इनका हेल्पलाइन नंबर भी है और ईमेल भी है। फॉर्म भरने से पहले यहाँ पे आपको बताया गया कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। तो कास्ट सर्टिफिकेट, निवास सर्टिफिकेट, इसके अलावा आपको जो है मैट्रिक, इंटर और जो भी क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट वो आपको लगेगा। तो फॉर्म भरने से पहले जाति और आपका जो निवास है वो बनवा लेंगे बिहार के लिए स्पेशली, बाकी अदर स्टेट के लिए जाति निवास नहीं लगेगा। इसके बाद आप देखेंगे तो ये इसका Syllabus यहाँ पे दे दिया गया है। आपका जो है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए क्या Syllabus रहेगा, तो इसमें भी जनरल नॉलेज रहेगा दसवीं लेवल का, basic knowledge of computer, technician का पेपर जो होगा इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में वो आपका यहाँ पे रहने वाला है। इसके बाद से आपका लॉजिकल रीजनिंग रहेगा और जनरल हिंदी के क्वेश्चंस रहेंगे। इसके वजह से general English and comprehension questions आपके यहाँ पे रहने वाले। ये आपका टॉपिक दे रखा हुआ है, आप इसी टॉपिक्स को ध्यान में रखते हुए अपनी जो है अच्छे से तैयारी करने वाले हैं। तो ये आपका रहने वाला है। अब हम बात करते हैं अगली वैकेंसी के बारे में। तो ये वैकेंसी फ्रेंड्स देखेंगे जूनियर अकाउंट्स क्लर्क की वैकेंसी, इसमें तीन सौ पद हैं। ये उनके लिए फ्रेंड्स जो कॉमर्स से जो है कर रखा हुआ है ग्रेजुएशन। तो देखिए लिखा हुआ है एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन में, तो कॉमर्स से अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो फॉर्म भरेंगे और इसमें भी आपका प्रोबेशन पीरियड दो साल का होगा। इसके बाद ही आप परमानेंट होंगे, तो हटाया नहीं जाएगा, आपको दो साल ट्रेनिंग में रहना है। मतलब प्रोबेशन मतलब होता है एक तरह से ट्रेनिंग। जो भी प्रोबेशन किसी का एक साल है, किसी का दो साल का, वो आपका प्रोबेशन हर एक कंपनी में होता है। आप आ, मतलब भारत के कोई भी आप गवर्नमेंट सरकारी नौकरी करेंगे तो आपको स्टार्टिंग में एक साल, डेढ़ साल, दो साल प्रोबेशन पीरियड रहता है, उसके बाद ही आप परमानेंट रेगुलर हो जाते हैं। तो ये आपका रहेगा। और इसके बाद से लेवल फिफ्थ की आपकी Salary परमानेंट हो जाएगी सेवन्थ सीपीसी की। इसमें आपका एज जो है इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस को काउंट करे जाएंगे। क्वालिफिकेशन भी इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस रहने वाला है, मिनिमम इक्कीस वर्ष रहने वाला है। और वही जो है कैटेगरी वाइज अलग अलग जो है Age Limit यहाँ पे दिया गया है। अदर स्टेट वाले है तो इक्कीस से सैंतीस वर्ष में आएंगे। इसके अलावा रिजर्वेशन जो है वही सेम रहने वाला है। बिहार के निवासी हैं तो जाति और निवास बनवा लेंगे, फी भी इसका सेम रहने वाला है। मोड ऑफ सिलेक्शन इसमें भी रहने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम कंडक्ट होगा, उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। और यहाँ पे आपका ऑनलाइन भी उसी दिन से स्टार्ट होगा, तो उस दिन मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो लेकर आऊंगा कैसे फॉर्म को भरना है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, इसी चैनल पे आपको जो है फॉर्म भरने का भी वीडियो मिल जाएगा जिस दिन आवेदन स्टार्ट होगा। इसका Syllabus आपको देखिए बताया गया, बता दिया गया है कि आपको जो दसवीं लेवल का आपका जनरल नॉलेज रहेगा, बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर रहेगा, लॉजिकल रीजनिंग रहेगा। इसके अलावा देखेंगे तो आपका जो है जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश कंप्रीहेंशन और कॉमर्स से आपके क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाले हैं। तो ये हो गई तीसरी वैकेंसी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे चौथी वैकेंसी के बारे में।
तो देखिए असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर जीटीओ की वैकेंसी है, जिसमें आपको बोला गया है चालीस पद आपके रहने वाले हैं। इसमें जो आपका सिलेक्शन होने वाला है फ्रेंड्स, चार ईयर्स इंजीनियरिंग डिग्री अगर आपने कर रखा हुआ बी या बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग, तो आप फॉर्म को भरेंगे। इसमें से कोई भी आपके पास एक क्वालिफिकेशन होना चाहिए। साथ साथ आपको जो है फाइनल ईयर अपीयरिंग आप हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। और आपके पास जो है ना गेट का स्कोर होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए और इसी के बेस पे सिलेक्शन होगा। कोई आपका रिटन एग्जाम नहीं होने वाला है इस वाली वैकेंसी में। इसमें आपका गेट स्कोर के बेस पे ही सिलेक्शन होगा। और ध्यान रहे, जो आप इंजीनियरिंग डिग्री यहाँ पे किए हुए हैं इतना से कम नहीं होना चाहिए, मतलब परसेंटेज यहाँ पे दिया हुआ है, इतना से कम परसेंटेज है तो आप एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। जनरल के लिए साठ, एससी के लिए पचास, एसटी के लिए पचास, बीसी के लिए पचपन और एबीसी के लिए पचपन। ये आपका मिनिमम परसेंटेज होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को भर पाएंगे। इससे कम है तो नहीं भर पाएंगे, इससे ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। इसके अलावा आपके पास वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए, तो ये आप जो है दिए हैं एग्जाम पेपर दिए हैं तो ये आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें प्रोबेशन पीरियड थ्री इयर्स रहेगा। स्टार्टिंग Salary छत्तीस हज़ार आठ सौ लेकर छप्पन हज़ार छः सौ रहेगा वन ईयर प्रोबेशन पीरियड में। उसके बाद से आपका रेगुलर पे लेवल नाइन हो जाएगा। या इसके बाद से आपका Age Limit यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस से सैंतीस वर्ष है जनरल के लिए, बाकी यहाँ पे एस सी एस टी के लिए किसी का बयालीस, किसी का चालीस, ऐसे आपको Age Limit रखा गया है। इसका देखेंगे तो इसका भी आवेदन आपका जो है एक अप्रैल से तीस अप्रैल तक होगा और पंद्रह सौ रुपये इसमें भी Application Fees है, तीन सौ पचहत्तर रुपये आपका जो है एस सी एस टी और फीमेल के लिए है। इसका भी आप देखेंगे how to apply, तो एक तारीख से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा। प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो ये वैकेंसी आपकी हो गई। अगली वैकेंसी है जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, इसमें चालीस पद है। इसमें आपका जो है डिप्लोमा बोला गया है। जी हाँ दोस्तों, तीन साल का अगर आपने डिप्लोमा कर रखा हुआ इलेक्ट्रिकल से, जो आपका ट्रेड है इलेक्ट्रिकल, तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आप अपीयरिंग में है तो आप एलिजिबल नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसकी वजह से बोला गया है इसमें Salary आपकी लेवल एट की होने वाली है। यहाँ पे आपका प्रोबेशन पीरियड में जो आपका Salary मिलेगा वो ये रहने वाला है। अठारह से सैंतीस वर्ष की उम्र सीमा है, कैटेगरी वाइज अठारह सौ बयालीस, अठारह सौ बयालीस, किसी का अठारह सौ चालीस, यहाँ पे उम्र सीमा अलग अलग कैटेगरी वाइज रखा गया है। और यहाँ पे रिजर्वेशन जो है बिहार जो है उनको दिया जाएगा, बिहार के जो निवासी हैं। और जनरल के लिए पंद्रह सौ और बाकी अदर कास्ट के लिए यहाँ पे तीन सौ पचहत्तर रुपये Application Fees आपको लगेगा, एस सी एस टी और दिव्यांग और डोमिसाइल ऑफ बिहार फीमेल के लिए। इसकी वजह से इसमें भी कंप्यूटर बेस्ड के एग्जाम पे ही आपका सिलेक्शन होने वाला है और कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होने वाला है, फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसमें आप देखेंगे आपका भी आवेदन एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक होने वाला है। How to apply, तो जिस दिन आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है जिस दिन इसका आवेदन स्टार्ट होगा। इसका भी Syllabus आप देख सकते हैं, यहाँ पे दे दिया गया syllabus of the post of junior electrical engineering GTO, तो इसका भी आप Syllabus यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए अपनी जो है तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी समझ में आया होगा। मैंने आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, क्लिक करके आप यहाँ पे सारी जानकारी को पढ़ सकते हैं और यहाँ कितने पद हैं आप यहाँ पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप जो नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदन जिस दिन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। बहुत ही अच्छी भर्ती है फ्रेंड्स, अगर आप, आप एलिजिबल है तो फॉर्म जरूर भरिएगा और वीडियो में कोई भी आपको डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।